अगर आपको बारा मैंसे आपके अगर दस बिलूमसद आते हैं या फिर आपके टेस्ट में नंबर आ जाते हैं तो आपके तैयारी बहुत अच्छी चल लई है और मैंने आप लोग के लिए एक टेलिग्राम गुरूप भी बना दिया है बहां पर आपको कोई भी डाउट हो त सब्सक्रों देख लिए दें कि उठ्ण का मतलब होता है आप मतलब क्या होगा कि आपलोग के कितने नंबर live 12 from का मतलब क्या होता है कि ऊपर उठ्ण मनला समषणी होता है यह ृतान और उसम चांतन नहीं है इसका अप माउजर्ण हो जाता है अपकर्स मतलब बही नीचे गड़ जाना डाउन फाल हो जाना यह सब एशवर का मतलब यही होता है कि एशवर का मतलब होता है समर्दी खुशी यह सब होता है एशवर का मतलब पॉजिटिफ सेंस में होता है तो एश्वर का क्या होता है अनेश्वर होता है क्या होता है एश्वर का अनेश्वर होता है ये ध्यान रखेगा बहुत पूछा जाता है most important वैसे आता ही है कृतक क्या मतलब होता है जो उपकार को मानने वाला होता है और कृतगन क्या होता है जो उपकार को नहीं मानता है उसक इसका हो जाएगा उजेली लाप पूरिमन कया हो जाएगा अब इसका अपूरिमन का मतलब होता है। तो इसका opposite क्या हो जाएगा अंधकार ठीक है हर्स का मतलब होता है खुशी तो इसका opposite क्या हो जाएगा बिशात या फिर आप शोग भी लगा सकते हो इसका प्राचीन का मतलब क्या होता है जो बहुत पुराना हो इसको प्राचीन बोलते है इसका opposite होता है अरवाचीन अरवाच का मतलब होता है कि एक ऐसा वेक्ति जो उदास है जिसका मन बैमनस जिसका मन कहीं और लगा हो माली जै कि शादी है उसके और विचार एक टेस्टी नहीं ले रहा है उससे का डांस करो है कोई करी नहीं रहा है वो कहीं और बिजी है कहीं और विचारा उसका मन लगा हुआ है तो उसको बैमनस बोलते हैं, जो बिना मन का हो बैमनस होगा, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, आपका सॉमनस हो जाएगा, मन के साथ हो जाएगा, सॉमनस हो जाएगा, सामिस का मतलब होता है, कि जो मास के साथ हो, मास के साथ हो, मालब कोई भी चीज़ आप ऐसी खारे हैं, जिस पर मास है उसको सामिस बोलते हैं और जो मास के साथ ना हो उसे निरामिश बोलते हैं क्या बोलते हैं निरामिश तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका शामिस है बैमनस है आपका प्राचीन भी काफी पूछा जाता है एश्वर भी है पूछा जाता है आपर बहुत तो most important है करतक भी आपको देखने को मिल सकता है अमावस्या भी देखने को मिल सकते है ये तो थोड़ से common मैंने भी करा दी है लेकिन जो जिन पे मैंने circle किया ये बहुत important है आप नहीं भी note कर लीजेगा अगर आपको इसमें से कोई भी एक नहीं आता है तो please note ज़रूर कर लीजेगा आपको exam में देखने को मिल सकता है मिलता हूँ मैं next video channel को subscribe ज़रूर कर लीजेगा क्योंकि ऐसे videos मैं अब लगातार बनाता हूँगा 25 तारिक तर जिससे आपकी हिंदी और मजबूत होती चली जाए मिलता हूँ next video में thank you